नमस्कार। Unity game engine the easy way में अपने गेम को कैसे पॉज करें, इस ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। गेम को यूनिटी में पॉज करने के लिए सबसे सुविधाजनक तरीका गेम के टाइम स्केल को शून्य पर सेट करना है, जो मूवमेंट, भौतिकी और एनीमेशन सहित सभी समय आधारित संचालन को प्रभावी ढंग से रोक देता है। समय के पैमाने को फिर से सेट करने से खेल अपनी सामान्य गति पर लौट आएगा। यूनिटी में एक खेल को रोकने के लिए, इसे रोकने के लिए बस समय के पैमाने को शून्य पर सेट करें और एक पर वापस जाएँ, जो कि डिफ़ॉल्ट है, इसे फिर से खोलने के लिए। स्क्रिप्टिंग में ऐसा दिखता है। टाइम स्केल सेट करने से टाइम क्लास में टाइम और डेल्टा टाइम मापने वाले वेरिएबल्स प्रभावित होते हैं। सीधे शब्दों में कहें, समय के पैमाने को उसके एक के डिफ़ॉल्ट से बदलने से खेल की गति तेज या धीमी हो जाएगी। उदाहरण के लिए, आप खेल को शून्य दशमलव पाँच के समय पैमाने के साथ आधी गति से चला सकते हैं या दो के समय के साथ दोगुनी तेज़ी से चला सकते हैं। सेटिंग यह शून्य पर खेल को पूरी तरह से रोक देता है। हालाँकि सब कुछ प्रभावित नहीं होता है। यह समझना कि वास्तव में क्या होता है जब इस पद्धति का उपयोग करके खेल को रोक दिया जाता है, आपको बाद में अप्रत्याशित व्यवहार से बचने में मदद मिलेगी। समय के पैमाने का उपयोग करके खेल को रोकना प्रभावी रूप से समय आधारित हर वस्तु को रोक देगा। यह आमतौर पर खेल में होने वाली हर चीज़ के लिए जिम्मेदार होता है, क्योंकि मूवमेंट को आमतौर पर डेल्टा समय से बढ़ाया जाता है, एनिमेशन भी समय आधारित होता है और समय के पैमाने शून्य होने पर भौतिकी के चरणों को नहीं बुलाया जाएगा। लेकिन सब कुछ रुका नहीं है और पर्दे के पीछे क्या हो रहा है, यह समझने से विराम प्रणाली को थोड़ा आसान बनाने में मदद मिल सकती है। आपको यह जानकर आश्चर्य हो सकता है कि जब गेम का टाइम स्केल शून्य पर होगा तो अपडेट को कॉल करना जारी रहेगा। इसका मतलब यह है कि अपडेट लूप के अंदर कुछ भी करूटीन्स सहित समय के पैमाने की परवाह किए बिना चलता रहेगा, जो इनपुट का पता लगाते समय संभावित रूप से एक समस्या पैदा कर सकता है। हालाँकि समय आधारित मापन पर निर्भर कुछ भी रोक दिया जाएगा, जैसे कि एनिमेशन, समय आधारित देरी जैसे आह्वान और सेकंड के लिए प्रतीक्षा करें और सभी मूवमेंट्स, जब तक कि इसे टाइम डॉट डेल्टा टाइम से गुणा किया जा रहा है। व्यवहार में इसका मतलब यह है कि ज़्यादातर मामलों में खेल को रोके जाने पर सब कुछ बंद हो जाएगा और भले ही अपडेट अभी भी कॉल हो रहा है, वास्तव में कुछ भी नहीं हो रहा है। जब समय का पैमाना शून्य पर सेट किया जाता है तो फिक्स्ड अपडेट को बिल्कुल नहीं बुलाया जाएगा। यह उपयोगी है क्योंकि जब भी खेल को टाइम स्केल विधि का उपयोग करके रोका जाता है तो यह अनिवार्य रूप से सभी भौतिकी आधारित गति को स्वचालित रूप से मुक्त कर देता है। जब टाइम स्केल को शून्य पर सेट किया जाता है तो टाइम डॉट टाइम जो गेम शुरू होने के बाद से सेकंड में समय होता है, रुक जाएगा। ज़्यादातर मामलों में यह एक अच्छी बात है, क्योंकि टाइम डॉट टाइम वैल्यू पर निर्भर किसी भी इन गेम मापन को भी इसके साथ रोक दिया जाएगा। लेकिन क्या होगा अगर आपको अभी भी समय मापने की आवश्यकता है जब खेल रुका हुआ है? सौभाग्य से ऐसा करने के लिए कुछ विकल्प हैं। टाइम डॉट रियल्टिमिजन स्टार्टअप और टाइम डॉट अनस्केल्ड टाइम समय के पैमाने से प्रभावित नहीं होते हैं और खेल के रुकने पर भी समय को मापना जारी रखेंगे। जब समय के पैमाने को शून्य पर सेट किया जाता है तो सभी मूवमेंट्स रोक दिए जाएँगे, लेकिन केवल तभी जब टाइम डॉट डेल्टा टाइम का उपयोग करके प्रति सेकंड इकाइयों में उस मूवमेंट की गणना की जा रही हो। इसका क्या मतलब है?
यूनिटी में गति की गणना को टाइम डॉट डेल्टा टाइम से गुणा करना अच्छा अभ्यास है, जो कि अंतिम फ्रेम के बाद से समय की मात्रा है। इस कदर यह गति की दर को प्रति फ्रेम इकाइयों से प्रति सेकंड इकाइयों में परिवर्तित करता है। फ्रेम दर में परिवर्तन होने पर भी सुसंगत, सुचारू गति बनाए रखने का उद्देश्य। लेकिन वस्तुओं को ले जाते समय टाइम डॉट डेल्टा टाइम का उपयोग करने का एक और कारण है। टाइम स्केल पद्धति का उपयोग करके खेल को रोकते समय अंतिम फ्रेम के समय के बजाय टाइम डॉट डेल्टा टाइम शून्य होगा। इसका मतलब यह है कि कोई भी मूवमेंट जिसे टाइम डॉट डेल्टा टाइम से गुणा किया जा रहा है, शून्य से गुणा किया जाएगा, यानी बिल्कुल भी हलचल नहीं। आमतौर पर यह वांछित व्यवहार होता है जब खेल को रोक दिया जाता है। यदि हालांकि आपको एक निश्चित गुणक का उपयोग करके किसी वस्तु को स्थानांतरित करना था, जैसे इस उदाहरण में खेल के रुकने पर भी वस्तु चलती रहेगी। लेकिन क्या होगा यदि आप वास्तव में यह व्यवहार चाहते हैं? उदाहरण के लिए, यदि आप कुछ वस्तुओं को छोड़कर पूरे खेल को रोकना चाहते हैं तो क्या होगा? ऐसा करने का सही तरीका क्या है? खेल को रोकते समय आप चाहते हैं कि कुछ वस्तुएं समय के पैमाने में बदलाव से प्रभावित हुए बिना चलती रहें। सौभाग्य से फिक्स्ड टाइम चर के स्थान पर अनस्केल्ड टाइम का उपयोग करके वस्तुओं को रोके जाने से रोकना संभव है। उदाहरण के लिए अनस्केल्ड टाइम का उपयोग करने के लिए टाइम डॉट डेल्टा टाइम के बजाय time dot unscaled delta time का उपयोग करें। Time dot fixed delta time के बजाय time dot fixed unscaled delta time का उपयोग करें। टाइम डॉट टाइम के बजाय टाइम डॉट अनस्केल्ड टाइम का उपयोग करें। टाइम क्लास के अधिकांश वेरिएबल्स में एक अनस्केल्ड विकल्प शामिल होता है, जिसका उपयोग करने पर टाइम स्केल में बदलावों को अनदेखा कर दिया जाएगा, जो कुछ वस्तुओं को रोके जाने से या अन्य समय के पैमाने में बदलाव से भी बाहर करने के लिए आदर्श है। पॉज मेनू बनाते समय यह संभावना है कि आपकी मेनू स्क्रीन, बटन और कंट्रोल्स सभी एनिमेशन का उपयोग करेंगे। बस एक समस्या है, एनिमेशन समय आधारित है और जब समय माप पद्धति का उपयोग करके खेल को रोका जाता है तो किसी भी मेनू एनिमेशन को भी रोक दिया जाएगा। अनस्केल्ड टाइम का उपयोग करने के लिए एनिमेटर कंपोनेंट के अपडेट मोड को बदलकर सौभाग्य से एक आसान समाधान है। Unscaled time अपडेट mode time scale परिवर्तनों की उपेक्षा करता है और पॉज मेनू और अन्य जीयूआई को एनिमेट करने के लिए आदर्श है। जबकि खेल को रोके जाने पर गतिविधि रोक दी जाएगी, अपडेट को कॉल करना जारी रहेगा। यह नियंत्रण इनपुट स्थितियों, जो अक्सर अपडेट लूप के अंदर रखी जाती हैं, को तब भी जांचा जा सकता है जब खेल बंद हो जाता है। कुछ मामलों में यह कोई समस्या नहीं है, या तो क्योंकि मूवमेंट नहीं हो सकता है या भौतिकी आधारित मूवमेंट के मामले में बिल्कुल भी नहीं कहा जाएगा, क्योंकि समय के पैमाने पर शून्य होने पर फिक्स्ड अपडेट नहीं बुलाया जाता है। हालांकि गेम रुकने के दौरान गेम प्ले इनपुट की अनुमति देने से आपको समस्याएं हो सकती हैं।
उदाहरण के लिए, एक टॉप डाउन 2D गेम में यह हो सकता है कि खिलाड़ी कंट्रोलर अभी भी कैरेक्टर स्प्राइट को एक अलग दिशा का सामना करने के लिए बदल सकता है, भले ही कैरेक्टर हिल न रहा हो। एक्शंस और अन्य कंट्रोल्स अभी भी शुरू हो सकते हैं, लेकिन सही ढंग से या बिल्कुल भी काम नहीं कर सकते हैं, तभी ट्रिगर हो सकता है जब खेल फिर से रुका हुआ हो। पॉज मेनू को नेविगेट करने के लिए प्लेयर को स्थानांतरित करने वाले कंट्रोल्स की भी आवश्यकता हो सकती है। किसी भी मामले में इन कारणों और अधिक के लिए गेम के रुकने के दौरान गेम प्ले इनपुट को रोकने के लिए यह अच्छा अभ्यास है। तो इसे करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? कोड को पता चलता है कि जब एस्केप की को इनपुट डॉट गुट की डाउन के रूप में दबाया जाता है तो बूलियन वेरिएबल गेमस्पॉस्ट को स्टेट का ट्रैक रखने के लिए उल्टा कर देता है कि खेल रुका हुआ है या नहीं। प्रत्येक एस्केप की प्रेस के लिए फ़ंक्शन पॉस गेम को कॉल किया जाता है। फिर पॉस गेम में यह चेक किया जाता है कि क्या गेम रुका हुआ है। इस पर निर्भर करते हुए टाइम डॉट टाइम स्केल को गेम को पॉज या अनपॉज करने के लिए सेट किया गया है। इसके बाद गेम के सभी इनपुट चेक को इफ़ कंडीशन के अंदर रखें, ताकि वे केवल तभी हो सकें जब गेम रुका न हो, जैसे यदि खेल रुका नहीं है तो यदि स्पेस की दबाया जाता है तो खिलाड़ी को कूदना चाहिए। हालाँकि यदि खेल को रोक दिया जाता है और स्पेस की को दबाया जाता है तो खिलाड़ी कूद नहीं सकता है। वैकल्पिक रूप से आप उपरोक्त के समान एक अधिक सामान्य स्थिति का उपयोग करना चाह सकते हैं, लेकिन यह सभी गेम प्ले इनपुट को नियंत्रित करता है, इसे चालू या बंद करता है। यह आपको इनपुट को निष्क्रिय करने की अनुमति देगा जब खेल रुका हुआ है और अन्य उद्देश्यों के लिए भी, जैसे कि कटसीन्स। इस सरल स्थिति को विकास के आरंभ में जोड़ने से बाद में अप्रत्याशित व्यवहार को रोकना आसान हो जाएगा। यदि आपने खेल को रोकने के लिए समय के पैमाने का उपयोग करने की कोशिश की है तो आपने देखा होगा कि खेल के रुकने पर भी ऑडियो चलता रहता है। तो जब खेल रुका हुआ है तो आप खेल के सभी ऑडियो को कैसे रोकेंगे? मददगार रूप से ऐसा करने का एक बहुत ही आसान तरीका है। ऑडियो लिसनर को रोकने से गेम में सभी ऑडियो रुक जाएँगे। गेम को पॉज करते समय बस ऑडियो लिसनर पॉज को सही पर सेट करें, जैसे ऑडियो लिसनर के फिर से रोके जाने पर इस पद्धति का उपयोग करके रोका गया ऑडियो वहीं से फिर से शुरू हो जाएगा जहाँ से छोड़ा गया था। लेकिन मेनू साउंड और म्यूज़िक के बारे में क्या? क्या होगा यदि आप कुछ साउंड्स को रोकना चाहते हैं, लेकिन दूसरों को बजाना चाहते हैं? सहायक रूप से आप ऑडियो लिसनर को ऑडियो पॉज स्टेट को अनदेखा करने का निर्देश दे सकते हैं, जैसे यह विशेष ऑडियो स्रोतों की अनुमति देगा, जैसे कि आपके मेनू और यूआई साउंड्स चलती रहेंगी, भले ही अन्य साउंड्स बंद कर दी गई हों। अधिक मज़ेदार वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर करें और अधिक के लिए बने रहें। देखने के लिए धन्यवाद।